दोस्तों, हाल ही में Rolls Royce ने लॉन्च किया अपना पहला fully electric vehicle which is Rolls Royce Spectre. अब Rolls Royce का जो मार्केट है ये बहुत ही निश मार्केट है, एक छोटा सा मार्केट है जो लोग पसंद करते हैं, और पसंद तो सब लोग करते हैं जो लोग अफोर्ड कर पाते हैं Rolls Royce को। Rolls Royce क्यों अपना फुल्ली ELECTRIC VEHICLE लेके आया है? क्या इसके पीछे कोई बड़ा रीजन है, या Rolls Royce भी बस ट्रेंड को फॉलो कर रहा है कि सब कंपनियां अपना ELECTRIC VEHICLE निकाल रही है तो हम भी ले आते हैं? दोस्तों, इसके पीछे बहुत सारे रीजन हैं और कई बड़े-बड़े रीजन हैं, तो वीडियो को जरूर एंड तक देखिएगा क्योंकि इसी पर आज का हमारा वीडियो होने वाला है। जिस तरीके से दुनिया हमने आज के डेट में बनाई है, गाड़ियों का और व्हीकल्स का जो मूवमेंट है ये क्रूशियल है हमारी दुनिया को चलाने के लिए, इकोनॉमी को चलाने के लिए, बिजनेसेस को चलाने के लिए। तो गाड़ियों को तो रोका नहीं जा सकता, प्राइवेट गाड़ियों को फिर भी थोड़ा रोका जा सकता है और प्राइवेट गाड़ियां उतना ज्यादा चलती भी नहीं है compare to transport vehicles. Transport vehicles से जो एमिशन होता है ये इन्वायरमेंट को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाता है, जैसे green house effects, ozone layer depletion, these are some of the examples जो हार्म होता है एनवायरमेंट को। अब एनवायरमेंट को ही हम हार्म करके कुछ भी करें तो लॉन्ग रन में वो हमारे लिए ही घातक साबित होगा ना। इन्वायरमेंट को अब बचाना है और गाड़ियों को भी नहीं, नहीं रोकना है। जैसे कहते ही हैं कि necessity is the mother of invention, तो यहाँ जरूरत थी एक ऐसी टेक्नोलॉजी की जिससे ये दोनों चीजें ना रुके, मतलब इन्वायरमेंट भी सही रहे और गाड़ियों को भी ना रोकना पड़े, बिजनेसेस इकोनॉमी भी थ्राइव करती रहे। सॉल्यूशन आया और जो technology I that is ELECTRIC VEHICLE या इलेक्ट्रिक मोटर, जिसमें basically zero tail pipe emission produce होता है, मतलब इन्वायरमेंट के लिए ये चीज सेफ है। जो इलेक्ट्रिसिटी यूज किया जाता है इन व्हीकल्स को चलाने के लिए, ये एक सवाल उठ सकता है कि वो भी तो फॉसिल फ्यूल से प्रोड्यूस होता है, तो वहां पे फॉसिल फ्यूल जब यूज हो रहा है तो उससे भी तो प्रॉब्लम हो सकता है एनवायरमेंट को। हाँ, पर धीरे-धीरे फॉसिल फ्यूल से इसको शिफ्ट किया जा रहा है towards more sustainable renewable energy sources, जैसे सोलर पावर या विंड पावर, जिनको यूज करने का जो कॉस्ट है वो भी काफी कम है। तो बेसिकली हम इंश्योर कर रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में जो एनवायरमेंट है ये ज्यादा क्लीन रहे और हमारे लिए बेटर साबित हो, जिससे हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी इंप्रूव हो। क्योंकि अभी के शहरों में खास करके एमिशन होता है व्हीकल से ना, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है एयर क्वालिटी इंडेक्स और एनवायरमेंट को खराब करने के लिए, जिससे इन टर्न हमारी ही क्वालिटी ऑफ लाइफ खराब हो रही है। दूसरा रीजन है इकोनॉमिकल। जो इलेक्ट्रिक मोटर्स हैं ये बहुत ज्यादा एफिशिएंट होते हैं ट्रेडिशनल कंबशन इंजन से, जिसके वजह से इनका जो रनिंग कॉस्ट है वो बहुत कम आता है। रनिंग कॉस्ट कम होने की वजह से जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हैं इनमें पैसेंजर्स के लिए जो फेयर है वो भी बहुत कम हो जाता है। बहुत कम मूविंग पार्ट्स होता है, जिसकी वजह से मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम आता है। मेंटेनेंस कॉस्ट कम है तो ट्रांसपोर्ट कंपनियों के लिए भी का, काफी कॉस्ट इफेक्टिव होता है, सस्ता पड़ता है ऐसे ELECTRIC VEHICLES को ट्रांसपोर्ट में यूज करना। काफी क्वाइट भी होता है, बहुत स्मूथली फंक्शन करता है ये इंजन, तो व्हीकल भी बहुत प्लेजेंट एक्सपीरियंस देती है जो अंदर बैठे पैसेंजर्स हैं उनको भी और बाहर जो आउटसाइडर्स हैं उनके लिए भी। और जैसे जैसे ये टेक्नोलॉजी और बेहतर होती जा रही है और प्रोडक्शन बढ़ते जा रहा है ना ELECTRIC VEHICLES का, वैसे ही ये ELECTRIC VEHICLES और ज्यादा अफोर्डेबल होती जाएंगी कंज्यूमर्स के लिए। ELECTRIC VEHICLE में जो बैटरी यूज होता है, ये बैटरी का जो टेक्नोलॉजी है ये भी इंप्रूव हो रहा है, जिसकी वजह से चार्जिंग टाइम कम हो रहा है और जो रेंज है, मतलब जहां तक गाड़ी चल पा रही है अराउंड 400-500 किलोमीटर जो रेंज है उसको बढ़ाया जा पा रहा है। बैटरी का साइज है, बैटरी की एफिशिएंसी है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट करके बैटरी को बेटर किया जा रहा है और गवर्नमेंट और प्राइवेट कंपनीज भी अपने पॉलिसीज के अकॉर्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर सेट कर रही हैं चार्जिंग स्टेशंस का, जो चार्ज करेंगी इन ELECTRIC VEHICLES को, जिसके वजह से ओवरऑल पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो डेवलप हो रहा है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो रहा है। तो बेसिकली सब चीजें फेवर में हो रही हैं ELECTRIC VEHICLES को बढ़ावा देने के लिए, क्योंकि ELECTRIC VEHICLE is the future. Government incentives दे रही है ELECTRIC VEHICLE को खरीद के यूज करने के लिए in the form of tax breaks, reduced bills, subsidies. और क्योंकि जो इलेक्ट्रिसिटी यूज होगा इन ELECTRIC VEHICLES में वो ज्यादा कोशिश किया जा रहा है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से प्रोड्यूस किया जाए, इसके वजह से फॉसिल फ्यूल इंपोर्ट पे भी जो हमारी डिपेंडेंसी है वो भी बहुत रिड्यूस होगी। इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी भी कमाल की है, क्योंकि जो ELECTRIC VEHICLES हैं इनके लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेट करना पड़ेगा in the form of charging stations या फिर जो बैटरीज और जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, इससे जॉब्स भी बहुत ज्यादा क्रिएट होंगी, जिससे इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी बहुत ज्यादा होगा। चैलेंजेस तो डेफिनेटली बहुत सारे हैं ELECTRIC VEHICLE को लाने में, जैसे जो इंफ्रास्ट्रक्चर को सेटअप करने का कॉस्ट है वो बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट शुरू में ही डिमांड करता है, जैसे चार्जिंग स्टेशंस, मेंटेनेंस सेंटर्स होंगे ELECTRIC VEHICLES के लिए, और जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट है in the form of batteries और बाकी सब, ये बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट डिमांड करता है। पर डेफिनेटली जो फायदे हैं वो लॉन्ग टर्म में बहुत ज्यादा होंगे। इसीलिए कार के साथ साथ ये अदर मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट में भी बहुत ज्यादा यूज हो रहा है, जैसे बस, ट्रेन, ट्राम, और अभी तो एविएशन में भी, ऑल्दो एविएशन में इलेक्ट्रिसिटी बेस्ड फ्लाइट्स तो अभी अर्ली स्टेजेस में ही है, पर एक हाइब्रिड मॉडल को यूज किया जा रहा है जिससे कम एमिशन हो और ओवरऑल एनवायरनमेंट के लिए भी काफी अच्छा हो। इलेक्ट्रिक फेरीज, कार्गो शिप्स में ये चीज अभी ऑपरेट की जा रही है, ट्राई की जा रही है, और जैसे जैसे ये चीज सक्सेसफुल होगी वैसे और लार्जर ट्रांसपोर्ट के लिए भी ये चीज यूज की जा सकती है। तो ये था दोस्तों एक वीडियो कवरिंग वेरियस एस्पेक्ट्स कि क्यों ELECTRIC VEHICLES आज की डेट में इतने पॉपुलर होते जा रहे हैं और स्लोली हम ELECTRIC VEHICLES की तरफ इतना क्यों मूव कर रहे हैं। आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इससे रिलेटेड कमेंट करके जरूर बताना, और मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.